इस वीडियो में बताने वाले हैं कि इंटरमीडिएट में एडमिशन लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन आपको कैसे करना है, जो कि आप OFFS के मदद से आपको ऑनलाइन की क्या प्रक्रिया है सारा जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं और किस प्रकार से आप गलती करेंगे जिसके चलते आपका मेरिट लिस्ट में जो नाम होगा वो नहीं आएगा, वो भी थोड़ा बहुत जानकारी आपको देने वाले हैं कि किस प्रकार का गलती आपको नहीं करना है। तो चलिए शुरू करते हैं।
इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूं, क्लिक करके आप आ जाइएगा। ये जो कि है बिहार बोर्ड का एक ऑफिशियल साइट है, जहां से आप OFFS के माध्यम से आप एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको आ गया है ये लिंक, कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म। ये जो कि ये लिंक आपको हटते रहेगा और फिर से यहाँ पे आते रहेगा जब जब साइट का इश्यू होगा। तो फिलहाल यहाँ पे लिंक आ गया है। तो इंटरमीडिएट कॉलेज एंड स्कूल में नामांकन फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे क्लिक करिए। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे बहुत सारे आपको टर्म्स और कंडीशन आपको दिया गया है, दिशा निर्देश कि आपको देख सकते हैं कि तीन सौ पचास रुपये का चालान कटेगा, ये आपको ऑनलाइन होगा, ये आपको चालान जो कि आप बैंक से भी कटवा सकते हैं, आसान होगा, आप ऑनलाइन करें। ये आपको एसएमएस भी इसमें आएगा और तीन टर्म्स में इसका जो कि है मेरिट लिस्ट आपको जारी किया जाएगा। सारे जो कि वेरिफिकेशन आपके मोबाइल द्वारा ओटीपी से किया जाएगा और यहाँ पे जो कि फॉर्म को इत्मीनान से आपको भरना होगा। चलिए मैं यहाँ पे सारे कंडीशन का मैं पढ़ लिया हूँ। मैं यहाँ पे टर्म्स कंडीशन के एक्सेप्ट करता हूँ और आवेदन करने हेतु यहाँ क्लिक करे पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं कि पूरा जो कि है डैशबोर्ड आ गया, आपको किस प्रकार से इसमें सेलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल जैसा बिहार बोर्ड से हैं, जो बिहार बोर्ड से आप दसवीं कक्षा पास किए हैं तो ऑटोमेटिक आपका बिहार बोर्ड यहाँ पे आ जाएगा। अगर आप अलग बोर्ड से पास किए होंगे, जैसे सीबीएसई वाला लोग भी इसमें आ जाता है, या जिस प्रकार कोई अलग जगह से पास किया है, तो पहले अपना जो कि डिटेल्स में आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, जो पिछले टाइम में टेंथ में यानी कौन से बोर्ड से पास किया हुआ है। तो मेरा बीएससी बीए में छोड़ देता हूँ ज्यों का त्यों। उसके बाद ये जो कि ये कब उत्तीर्ण हुए थे यानी कब पास किए हुए थे, उसका जो कि ये साल आपको इसमें सेलेक्ट करना है। तो जो फिलहाल 2022 में आदमी ये पास किया हुआ है, फिलहाल ये रेगुलर आदमी है, तो यहाँ पे आपको एनुअल और आपको कंपार्टमेंट का आएगा। वार्षिक परीक्षा में एनुअल का मतलब होता है कि जब आप वो आदमी परीक्षा दिया है तो ऑन टाइम जब सबका रिजल्ट आता है तो उसी समय उसका रिजल्ट आ जाए, तो उसके लिए हम लोग एनुअल बोलते हैं। और कंपार्टमेंट का वो बात होता है जो किसी एक सब्जेक्ट में कोई फेल कर जाता है और उस सब्जेक्ट का जो एग्जाम देकर पास होता है उसको हम लोग कंपार्टमेंट यानी पूरक परीक्षा से जानते हैं। तो जो आदमी एक सब्जेक्ट में पास करके पास किया होगा दोबारा से, तो आपको ये वाला जो कि ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ये आदमी एक बार में ही पास किया हुआ है तो मैं यहाँ पे जो कि इसको टिक करता हूँ। और साथ में अपना जन्म तिथि का यहाँ पे डे आपको सिलेक्ट कर लेना है कि डे आपका कौन सा है, वही डे आपको सिलेक्ट करना है जो आपको टेंथ का मार्कशीट पर डेट और तारीख आपका मंथ और ईयर होगा। और उसके बाद अपना जो कि मंथ यहाँ पे सिलेक्ट करिए और उस मंथ के अनुसार आपका जो कि ईयर कौन सा है, ईयर आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं ईयर सिलेक्ट कर लिया। अब आपको रोल कोड लिखना है। ये सारे बात आपको मार्कशीट पर, एडमिट कार्ड पर लिखा होता है। जिस स्कूल से आपने पास किया होगा टेंथ, उस स्कूल का रोल कोड आपको यहाँ पे डाल लेना है। अब आपका रोल नंबर क्या है जो एडमिट कार्ड पर मार्कशीट पर लिखा होता है उसको आपको यहाँ पे लिख लेना है। अब उसके बाद आपको एक बार कहीं पर भी बाहर एक बार इसको सेलेक्ट कर लेना है तो ऑटोमेटिक आप जो कि बिहार बोर्ड से पास किए होंगे तो डाटा जो कि आपको फैच करेगा। अगर आपको अलग बोर्ड से पास किए होंगे तो डाटा थोड़ा बहुत फैच करने में उसको प्रॉब्लम होगा, यानी उसका नाम आपको यहाँ पे देखने को नहीं आएगा कभी कभार। अगर बिहार बोर्ड से भी पास किए होंगे, अगर नाम आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे नहीं आता है तो समझ लीजिए कि आपके द्वारा दिया गया डाटा में त्रुटि है, गलत है, इसलिए आपको यहाँ पे नहीं आ रहा है या किसी साइट का इशू है। जब तक आपका यहाँ पे नाम पता वगैरह वगैरह सब कुछ नहीं आता है तो अगले जो कि प्रोसीजर के लिए अपना जो कि आवेदन इसमें मत भरें, क्योंकि आपको फाइनल सबमिट होगा नहीं। चलिए यहाँ पे एक फोटो अपलोड करना है, वो फोटो आपको 200 के बी से कम का होना चाहिए। तो यहाँ पे चलिए जेपीजी और आपको पीएनजी में होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट फाइल पर क्लिक करके अपने यहाँ पे मैं फोटो ला लूंगा। और उसके बाद जो कि अधिकतम इनका कितने नंबर का एग्जाम हुआ था, तो उस कंडीशन में 500 का हुआ था, जिसमें इन्होंने 344 नंबर इनका आया हुआ है। और जो कि किस स्कूल कॉलेज से थे उसका नाम आ जाएगा। और विद्यालय का जो पता आपको लिखना है, जो स्कूल आपका ये है इसी स्कूल का पता आपको फुल में आपको लिख लेना है। उसके बाद आपको ईयर ऑफ ज्वाइनिंग के आपको सिलेक्ट करने का आ जाएगा ऑप्शन, यानी जो कि इस स्कूल में जब आपने एडमिशन लिया था उसका साल आपका कौन सा था। तो पहले जो आदमी था वो 7 क्लास से ही इसमें एडमिशन लेता था, कोई कोई इसमें 8वें क्लास में एडमिशन लेता है और कोई कोई तो पैसे के दम पर डायरेक्ट एडमिशन ले लेता है। तो उस कंडीशन में आपको जो मर्जी करे अपना जो कि ईयर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो ये जो कि आदमी रेगुलर बंदा है तो 2020 में एडमिशन लिया है, उस कंडीशन में मैं 2020 को सिलेक्ट करता हूँ। ये कोई ज़्यादा मायने नहीं रखता है, अपने हिसाब से इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स जो कि आपको इसमें देना है, तो लिंक आपका ज्यों को त्यों आ जाएगा। धर्म आपको अनिवार्य जिसमें नहीं है भरना, अगर आपको पता है तो यहाँ जो कि आदमी हिंदू है तो मैं हिंदू सिलेक्ट करता हूँ। और उस कंडीशन में ब्लड ग्रुप आपको पता होगा तो डालिए, वरना इसको खाली भी छोड़ सकते हैं, ये भी कोई अनिवार्य यहाँ पे नहीं है। अब आपको अपना खुद का पता इसमें लिखना है, तो आप जो कि बिहार के निवासी ऑलरेडी होंगे तो सही है, नहीं तो अपना जो कि इसमें देख लीजिएगा जो आपको लगे, मैक्सिमम का बिहारी छोड़ दीजिएगा।
और उसका जिला आपका कौन सा है, जिला आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अपना ब्लॉक जो होगा ब्लॉक आपको इसमें सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको जो फुल पता होगा आपका, जिसमें हाउस नंबर हो, village, post office, police station, सारे जो की बात आपको इसमें लिख लेना है। उसके बाद एरिया पिन कोड जो होगा, डाकघर का पिन कोड, उसको आपको यहाँ पे लिख लेना है। एक मोबाइल नंबर लिख लेना है, क्योंकि एक मोबाइल पर एसएमएस जाएगा, ओटीपी जाएगा, उसको वेरीफाई भी किया जाएगा। और आपको ईमेल पर भी वेरीफाई करने के लिए जाता है, तो आपको सही तरीका से चालू ईमेल आईडी ही डालें, क्योंकि जब इंस्टीमेशन लेटर आपको डाउनलोड करने का जब बारी आता है, यानी जब लिस्ट में जब आपका नाम आता है, तो उस कंडीशन में उसी टाइम ओटीपी के वेरीफाई भी मांगा जाता है। तो जो अपने पास मोबाइल नंबर है वही डालिए और ईमेल आईडी वही डालिए, क्योंकि दोनों में किसी एक जगह का ओटीपी आपको उसमें लगता है। तो यहाँ पे सही तरीका से वो डाल लीजिएगा। अगर आपके पास उपलब्ध हो दूरभाष नंबर तो डालिए, वरना इसको खाली भी आप छोड़ सकते हैं। अब उसके बाद अपना जो कि जाति इसमें सेलेक्ट करिए तो ऑटोमेटिक आपका आ जाएगा। अगर आपको इसमें लगता है जाति चेंज हो जाता है किसी किसी का, जैसे लोहार जाति हम लोग का है तो साल में मतलब नहीं चलता है कि दो तीन बार भी चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे इनका ऑलरेडी पहले से बीसी है तो मैं छोड़ देता हूँ। यहाँ पे आपको दिव्यांग का ऑप्शन है, तो आदमी दिव्यांग नहीं है लेकिन कोई का एक्सीडेंट हो जाता है तो बाद में दिव्यांग हो जाता है, तो यहाँ पे यस आदमी कर सकता है। तो यहाँ पे ईडब्ल्यूएस कोई होता है तो आपको शो हो जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा सेलेक्ट करने का। अगर यहाँ पे ईडब्ल्यूएस नहीं हो सकते क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे सिलेक्ट है। अब यहाँ पे बारी आता है सबसे मेन मुद्दा, जो आपको एडमिशन लेना है उसका पहला विकल्प आपको इसमें चुनना है, यानी जो आपका मनपसंद, जो आपका कॉलेज इसमें सेलेक्ट करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल उसी को सिलेक्ट करिए, क्योंकि ज़्यादा चांस रखिए आपको 90% जो फर्स्ट में आप कॉलेज सेलेक्ट करेंगे उसी में नाम आने की संभावना रहता है। अगर किसी कारणवश अपवाद में इधर उधर हो सकता है, लेकिन ज़्यादा चांस रहेगा आपको एक नंबर वाला में ही नाम आपको आएगा। चलिए मैं यहाँ पे जो कि अपना जिला को सिलेक्ट कर लेता हूँ, यानी जिस जिले में हम एडमिशन लेना चाहते हैं उस जिले को ही आपको इसमें सेलेक्ट करना है। उसके बाद उस जिले में जो कॉलेज होगा सारे कॉलेज का लिस्ट आपको यहाँ पे आ जाएगा। तो उस कॉलेज का नाम आपको पहले से ढूंढ कर रखना होगा, नहीं तो आप ज़्यादातर खोजते रह जाइएगा, बहुत कम ही आपको इसमें देखने को आएगा। अगर कोई साइबर कैफे वाला है तो अपने मन मुताबिक जो उसके एरिया के आसपास जो नज़दीक कोई कॉलेज होगा तो 10 12 15 कॉलेज का पहले से लिस्ट साट दे अपने दुकान पर, क्योंकि कोई भी आदमी आएगा तो पूछ लेगा कि वाला लिस्ट चाहिए, तो पहले से ही टिक मारा लेगा, तो उसको फॉर्म भरने में काफ़ी आसान होगा। चलिए मैं यहाँ पे जो कि फर्स्ट वाला मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब उसके बाद किस सब्जेक्ट यानी किस संकाय से आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसको आपको इसमें सेलेक्ट करना है। ये अब ऐसा नहीं है कि आपको मिनिमम 10 जो कॉलेज को सेलेक्ट करना है तो उसके अनुसार आपको लगता है कि हमारा जो कि आर्ट्स में ही दसों का लिखें, ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। आप आर्ट्स भी करा सकते हैं या आपको साइंस भी करा सकते हैं, आपके मन के मुताबिक है। अगर लगता है कि इस कॉलेज में हम एडमिशन लेंगे तो हम साइंस से लेंगे और दूसरे में एडमिशन लेंगे तो हम आर्ट्स से ले सकते हैं, तो उस कंडीशन में आप इसमें चेंज भी कर सकते हैं। तो इस आदमी का क्या नाम है, हमको प्योर जो कि साइंस में एडमिशन लेना है 10 का 10 जो कि आप कॉलेज सेलेक्ट करिएगा मिनिमम, तो यहाँ पे साइंस ही सेलेक्ट करिएगा। तो मैं इनका जो कि है साइंस ही सेलेक्ट करता हूँ। और उसके बाद आपको अदर कॉलेज का इसमें सेलेक्ट करना है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यस पर टिक करना है। तो आपको सेकेंड वाला जो कि ऑप्शन आपको आ जाएगा, तो सेकेंड ऑप्शन द्वारा विकल्प, तो इस पर फिर से आपको क्लिक करना है। और फिर आपका जो कि जिला को सिलेक्ट करिएगा, जो आपको जिले में एडमिशन लेना चाहते हैं, और उस जिले के अनुसार आपका दूसरा कॉलेज कौन सा है सिलेक्ट करने के लिए उसको आपको इसमें चुनिए। और उसके बाद यहाँ पर भी मैंने साइंस ही सिलेक्ट करूंगा, क्योंकि न कहना है कि सभी में हमको साइंस ही चाहिए। अपना हिसाब उसमें देख लीजिएगा। और नीचे में आइए और फिर से आपको क्या करना है, थर्ड वाला ऑप्शन आपको आ जाएगा, तो इस पर क्लिक करना है। तो आपको इस प्रकार जो इसमें ऑप्शन आएगा, तो आपको ऊपर में भी देखिएगा कि ऑटोमेटिक जो जो सेलेक्ट करिएगा आपको ऊपर में आते रहेगा। अगर आपको लगता है कि इस प्रकार हमने गलती कर दिया, यहाँ पे हमको जो कि फर्स्ट में नागेश्वर का नाम आना चाहिए, सेकंड में लोकमान्य का आना चाहिए, अगर आपने फाइनल सबमिट नहीं किया है तो सारे को यहाँ पे काट काट के आपको हटाना होगा जब तक आपको जिस लेवल में नहीं आ जाए। अब ऐसा नहीं है कि एक को सिलेक्ट कर दिए और दूसरे को चाह रहे हैं कि पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप कर लें, खींच के ला दे नीचे, तो ऐसा नहीं होगा। सारे को इसमें हटाना होगा, डिलीट करना होगा। चलिए मैं दूसरा इसमें जिला को सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद उस जिले में जो कॉलेज होगा सारे को मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। मिनिमम यहाँ पे दस करना है, सारे को सिलेक्ट करके मैं बताऊंगा तो काफी वीडियो लंबा हो जाएगा। अगर जिस कॉलेज में आपको तीनों सब्जेक्ट का पढ़ाई होता होगा तो आपको यहाँ पे ऑप्शन में आ जाएगा। अगर उस कॉलेज में किसी में आर्ट्स का होगा तो आर्ट्स ही शो करेगा, अगर साइंस होगा तो साइंस दोनों ही शो करेगा। क्योंकि पिछले बार मैंने तीन चार आपको दिखाया था, उसमें केवल आर्ट्स और साइंस ही इसमें आ रहा था, लेकिन इसमें कॉमर्स आ गया है। तो इस मत सोचिएगा कि इस जो कि कॉलेज में हम नाम एडमिशन लेंगे लेकिन हमको कॉमर्स में चाहिए, तो उसके अप्रूवल मिला होगा तब ना आपको देगा। तो उस कॉलेज का नहीं अप्रूवल होगा तो आपको इसमें नहीं दिखाएगा, और जिसका अप्रूवल होगा तो आपको यहाँ पे दिखाएगा। जैसे यहाँ पे मिनिमम आपको दस कॉलेज का जो कि सेलेक्ट करना है, अगर चाहें तो मैक्सिमम में बीस तक आप कर सकते हैं। तो दस ही हमारे हिसाब से इस आदमी के लिए काफ़ी है, क्योंकि नंबर इनका कुछ ज़्यादा ही है। तो उस कंडीशन में मैं नौ तक यहाँ पे छोड़ता हूँ और दसवें के लिए मैं यहाँ पे जो कि लिख लिया हूँ ऑलरेडी। तो यहाँ पे अब आपको आगे नहीं बढ़ना है, आगे सेलेक्ट नहीं करना है कॉलेज। तो यहाँ पे आपको नहीं का जो कि बॉक्स दिया गया इस पर टिक कर दीजिएगा, तो आपको अगले स्तर के सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं आएगा। चलिए सारे जो कि डाटा मेरा सही है। अब ऊपर में भी मैं देखना चाहता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं नाइन्थ है और यहाँ पे एक जो कि टेंथ है, इस प्रकार जो कि आप देख सकते हैं। चलिए मैं टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करता हूँ, मैं इस पर टिक करता हूँ और इस पर टिक करता हूँ और आवेदन शुल्क एक रुपया जमा करने के लिए यहाँ पे क्लिक करें, क्योंकि ये जो कि है इसलिए चेक किया जा रहा है क्योंकि पिछले बार बहुत लोग का, जैसे कि मेरा कम से कम दो जो कि पेमेंट फेल्ड हुआ था, जिसके चलते जितना मैं फॉर्म भरा नहीं उतना मेरा बर्बादी हो गया था। इसीलिए मैं किसी का फॉर्म भरने में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं रखता हूँ, क्योंकि ज़्यादा परेशानी होता है, जितना आमदनी नहीं हुआ उतना जो कि लॉस हो गया और पैसा रिटर्न भी नहीं आया। तो अपना इसमें देख लीजिएगा। चलिए मैं यहाँ पे एक रुपया जमा करने के लिए मैं क्लिक करता हूँ और एक बार यहाँ पे वेरिफिकेशन आ जाएगा कि 500 में आपका 344 नंबर है, 10 कॉलेज का आपने ऑप्शन इसमें सेलेक्ट किया है और ओके और सबमिट करिए। अगर आप सबमिट करते हैं तो आपको बाद में चेंज नहीं होगा। चलिए मैं यहाँ पे ओके करता हूँ। अब एक बार पूरा जो डिटेल्स आपका डाटा है आप एक बार इसमें मिला लीजिएगा कि आपका लेवल का डाटा सब कुछ सही है कि नहीं, नहीं तो आप जो कि बैक करके मोटिफाई भी अपना कर सकते हैं, अभी चेंज कर सकते हैं। मेरा सब कुछ ऊपर में डाटा सही है, तो अगर आपको गलती दिखता है तो बैक टू मोटिफाई पर क्लिक करके अभी सुधार कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे कंफर्म करता हूँ। ये पूछ रहा है अपना वेरीफाई कर दिया तो बिल्कुल कर दिया, ओके करना है आपको। फिर से आपको दोबारा से बोल रहा है ओके करने के लिए, फिर करिए ओके। अब आपके मोबाइल पर एक ओटीपी गया है, जो मोबाइल नंबर आपने फॉर्म भरते वक्त जो दिया है उस ओटीपी को आपको यहाँ पे लिखकर सबमिट पर आपको क्लिक करना है। अगर किसी कारणवश सर्वर का इशू रहेगा तो आपको यहाँ पे रीसेंड करना पड़ेगा, क्योंकि ओटीपी पिछले साल काफ़ी प्रॉब्लम हुआ था, जा नहीं रहा था मोबाइल पर। जब आप यहाँ पे ओटीपी फिलअप करके सबमिट पर क्लिक करिएगा तो अब आपको यहाँ पे कंग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि भुगतान करने का प्रक्रिया आपका क्या है। आप ऑनलाइन सेलेक्ट करिएगा, जिसमें आपको यूपीआई, नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड करके प्रोसीड फॉर पेमेंट पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपका सक्सेस का मैसेज आ जाएगा और आपको प्रिंट एप्लीकेशन कॉपी पर आपको क्लिक करके उस कस्टमर को आप दे दीजिएगा कि आपको प्रिंट कॉपी इस प्रकार संभाल कर रखिए कि आने वाले दिन में जब आपका कट ऑफ जारी होगा एडमिशन के लिए, जब आपका कट ऑफ जारी हो जाता है तो उस कंडीशन में आपको इसी साइट पर दोबारा से आना होता है और इस प्रकार क्लिक करके आपको इंटीमेशन लेटर डाउनलोड करना होता है। तब डाउनलोड करने का प्रक्रिया जिस प्रकार आपने रिसीविंग निकाला है, बार कोड के नीचे एक नंबर दिया होता है, ये आपको मोबाइल पर भी मैसेज जो चला जाता है, तो उस कंडीशन में आपको डाउनलोड करने का प्रक्रिया होगा कि इस वेबसाइट पर आकर आपको यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन पर भी क्लिक करके आप कर सकते हैं। अगर आप पेमेंट कर दिए और आपका रिसीविंग यहाँ पे नहीं निकलता है तो दोबारा से आपको क्या करना है, स्टूडेंट लॉगिन पर आकर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे इंटर नामांकन हेतु आवेदन करने पर आपको क्लिक करना है। फिर से अपना जो कि मोबाइल नंबर डालिए और आपके मोबाइल पर एक पासवर्ड गया होगा, वो पासवर्ड को डाल लीजिएगा और कैप्चा आपको यहाँ पे डालकर लॉगिन पर क्लिक करिएगा तो एप्लीकेशन कॉपी भी आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। अगर किसी प्रकार से आप भूल जाते हैं को अपना डाटा तो फॉरगेट पासवर्ड भी आप इस प्रकार कर सकते हैं। तो जो प्रक्रिया था ऑनलाइन आवेदन करने का सारा मैंने बता दिया। आप इस प्रकार ऑनलाइन आवेदन करिए और आपको कट ऑफ जब जारी होगा तो इंतजार करके इंटीमेशन लेटर डाउनलोड करके आपका जिस प्रकार मैसेज भी आएगा मोबाइल पर उसी कंडीशन में जाकर एक टाइम निर्धारित किया जाएगा और आपका एडमिशन आपके कॉलेज में ले लिया जाएगा। तो यही था पूरा प्रक्रिया, मैं अच्छे तरीके से बताने की आपकी बिल्कुल कोशिश किया हूँ।
ये जो दोस्तों आपको जितना जल्दी हो सके आपका जो कि साइट जब तक चल रहा है तो अपना आवेदन जल्दी से जल्द कर लें, क्योंकि ये जो कहते हैं लिंक कितने बार आएगा और कितने बार लिंक आपको जाएगा भी और आपको काफ़ी प्रॉब्लम आ जाएगा आने वाले दिन में। तो आपको साइट अब सुचारू रूप से चल रहा है, अपना जो कि आवेदन करिए। तो इस प्रकार सारा जानकारी मैंने इस वीडियो में आपको दे दिया है। अभी भी वीडियो संबंधी किसी भी तरीका का कोई प्रश्न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैं हूं राज शर्मा, फिर मैं तो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।